नमस्कार। बच्चे को जंक फ़ूड खाने की आदत पड़ गई है। बच्चा बार बार कभी कुरकुरे खाता है, कभी चिप्स खाता है, कभी पाव भाजी खाता है, कभी मेमोज खाता है, कभी मैगी खाता है। बस ऐसे तले बुले चीज़ बच्चे को खाना सीख गया। और बच्चे को अगर आप हेल्दी फ़ूड खिलाते हो तो बच्चे का मुंह चिढ़ जाता है, वो भूखा रहता है, वो कुछ खाता नहीं है। बच्चे की आदत बहुत बिगड़ गई है, बस फास्ट फ़ूड ही खाता है। तो आखिर इस बच्चे की इस आदत को कैसे छुड़ाएं, कैसे समझाएं बच्चे को कि it is not good for your health, कैसे समझाएं बच्चे को कि ये नहीं खाना चाहिए। आजकल पेरेंट्स की यही प्रॉब्लम रहती है कि सर क्या करें, बच्चे जंक फ़ूड ज़्यादा खाने लग गए, बाहर की चीज़ें ज़्यादा खाने लग गए, घर का हेल्दी खाना देते हैं उनको तो उनका मन नहीं पड़ता है और दुबले पतले से हो रहे बच्चे। तो आखिर ऐसा क्या करें कि बच्चे जंक फ़ूड खाना छोड़ दें, हेल्थी फ़ूड खाना शुरू करें। या आपकी नहीं, अधिकतर पेरेंट्स की प्रॉब्लम होती है कि बच्चे को कुछ अच्छा खिलाना चाहते हैं ना तो बच्चा नहीं खाता है, और जब बच्चे को चिप्स देते, कुरकुरे देते, वेफर्स देते, जल्दी खा लेता है और मजे से खाता है। तो बच्चे की जंक फ़ूड की आदत छुड़ानी है ना तो सबसे पहले आपको ये टिप्स फॉलो करने होंगे। नंबर वन, सबसे पहले खुद पर कंट्रोल करिए। अगर आप पेरेंट्स हो और अगर आपको जंक फ़ूड खाने की आदत है, चिप्स, कुरकुरे, वेपर्स, पाव भाजी, मेमोज, मैगीज, अगर ये खाने की आपकी आदत है तो आपका बच्चा कभी इनको नहीं छोड़ेगा, आपका बच्चा कभी हेल्दी फ़ूड नहीं खाएगा। सबसे पहले सेल्फ कंट्रोल करिए, खुद हेल्दी चीजें खाइए। अगर आप खुद हेल्दी चीजें खाओगे ना तो आपका बच्चा डेफिनेटली, मैं श्योरिटी के साथ कह रहा हूं, आपका बच्चा भी कभी जंक फ़ूड खाने की कोशिश नहीं करेगा, क्योंकि वो आपके घर में कभी देखेगा ही नहीं कि जंक फ़ूड क्या होता है, पाव भाजी क्या होती है, वेपर्स क्या होते हैं, कुरकुरे क्या होते हैं, मेमोज क्या होते हैं। अगर ये आपके घर में देखेगा ही नहीं तो वो कैसे खाएगा। सबसे पहले खुद पर कंट्रोल करिए। खुद पर कंट्रोल होगा ना तो आपका बच्चा ऑटोमेटिकली ये सारे फास्ट फ़ूड खाना छोड़ देगा। बच्चों को अपनी पसंद की होममेड चीजें खिलाएं। ध्यान रखना, जब भी बच्चे को कुछ बाहर खाने का मन करे, जब भी बच्चे को ऐसे चटपटा या कुरकुरा या कैसा भी माने खाने का मन करे ना, तो बच्चे को कहे कि तेरे को घर की कौन सी चीज पसंद है, उसकी मन पसंद चीज बनाकर घर पर खिलाएं, होममेड। बच्चा भी खुश रहेगा, बच्चे के लिए भी हेल्दी रहेगी और आप भी खुश रहोगे।
तो जब भी बच्चा आपसे जिद करे कि मम्मा पापा मेरे को वेपर्स खाने, कुरकुरे खाने, मैगी खानी, चिप्स खाने, मेमोज खाने या कोई बाहर का आइटम कोई खाने की चिप्स करे, कचौरी समोसा खाने की जिद करे, तो उसे घर पर आप कचौरी समोसा घर पर बना सकते हो, आप चिप्स घर पर बना सकते हो, कभी-कभी ये बना के खिला सकते हो, या आप घर पे कभी-कभी बना के बच्चे को खिला सकते हो। ये होममेड होते हैं और बाहर के बनिस्बत ये बनाओगे ना तो ये घर के बने हुए बच्चे के लिए हेल्दी साबित होंगे। तो जब भी बच्चा बाहर के खाने का मन करे तो घर पर हेल्दी चीजें बनाकर बच्चे को खिलाएं। थर्ड, बच्चे को प्यार से समझाएं। ध्यान रखना, बाल मन है, भटक जाता है, उसे अगर आप सख्ती से स्ट्रिक्टली पेश आओगे तो बच्चा नहीं मानेगा। बच्चों को प्यार से समझाएं, बच्चे को कहे कि ये तुम्हारे हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है, ये तुम्हारे नुकसान है। हम भी पहले तो उसे कहे कि हम भी नहीं खाते हैं फास्ट फूड, तो तुम भी मत खाओ, बहुत नुकसान है। बच्चे को टीचर को कहे, ध्यान रखना बच्चे आपकी बातें कम और टीचर की बातें ज़्यादा मानते हैं। टीचर को कहे तो टीचर उस अपने स्टूडेंट को कहेंगे तो अधिकतर बच्चे अपने टीचर की बात मानते हैं, छोटे होते हैं। तो जब बच्चा ये खाने की जिद करे ना तो आप अपने टीचर को बोले कि इसको समझाएं, और आप भी अपने बच्चों को प्यार से समझाएं, टैकल करें, आपका बच्चा जंक फ़ूड खाना छोड़ देगा। तीन से चार साल की उम्र के बीच में ही बच्चे को हेल्दी चीज़ें खाना सिखा दे। जब बच्चे की उम्र तीन से पाँच साल के बीच में होती है ना तो बच्चा को कुछ और अलग-अलग चटपटा खाने की इच्छा करती है, तो आप उसे घर की हेल्दी बने चीज़ें खिलाएं। बाहर की कोई भी चीज़ें बच्चे को मत खाना सिखाएं। अगर धीरे धीरे बच्चे को आप घर की हेल्दी खाना सिखाओगे ना, हेल्दी चीज़ें खाना सिखाओगे ना, तो बच्चा बाहर की चीज़ों की तरफ अट्रैक्ट नहीं होगा, वो आपकी घर की हेल्दी चीज़ें ही खाएगा। और साथ में उसे आप हेल्दी चीज़ें खिलाते जाओ और सिखाते जाए कि ये कैसे तुम्हारे हेल्थ के लिए बेटर है, कैसे तुम्हारे शरीर के लिए बेटर है, उसे धीरे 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 सिखाते जाए और घर की होममेड चीज़ें खिलाते जाए। प्रेजेंटेशन खूबसूरत बनाए। ध्यान रखना, आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हो या कहीं आप बाहर खाना खाने या चाट खाने जा, जाते हो तो वहाँ देखते हैं कि आपके सामने वो चाट लाते हैं तो कितना अच्छा डेकोरेट करके और सजा के लाते हैं। तो बच्चे को क्या पसंद है? वो डेकोरेशन पसंद है, बच्चों को वो सजावट पसंद है। तो घर पे भी आप होममेड चीज़ें बनाए ना तो अच्छी डेकोरेट करें, अच्छी उसको सजाए और बच्चे को सर्व करें, बच्चे को बहुत पसंद आएगी और बच्चा बाहर की चीज़ें खाना बंद कर देगा।